अपने ही जो है बेटे की उसने गला दबाकर चार वर्षीय मासूम बेटे की जो है हत्या कर दी। भाई कई दिनों से एक महिला की वीडियो बहुत ज़्यादा वायरल हो रही है, सूचना_सेठ। एक माँ क्या अपने ही बेटे को खा सकती है, क्या अपने ही बेटे की हत्या कर सकती है? बिल्कुल आप ठीक सुन रहे हैं, एक ऐसा ही मामला सामने आया है जिसमें बेंगलुरु की एक माइंडफुल कंपनी की सीईओ संस्थापक पैसे और ईगो के चक्कर में अपने ही जो है बेटे की पैसे और ईगो के चक्कर में अपने ही जो है बेटे की उसने गला दबाकर चार वर्षीय मासूम बेटे की जो है हत्या कर दी। पूरी खबर हम विस्तार से जानेंगे। पहले तो खेद है कि कई दिनों तक मैं कोई भी न्यूज़ नहीं लेके आ सकी और आज मैं फिर से हाजिर हूँ आपके समक्ष, आपकी होस्ट और दोस्त menka_deswal। और कई दिनों से मैं ये खबर बनाने की सोच रही थी लेकिन टाइम नहीं मिल रहा था चूँकि मेरा शेड्यूल काफ़ी बिजी था। छः तारीख की ये बात है जब सूचना_सेठ नाम की एक जो है महिला बिजनेस वीमेन या फिर यूँ कहिए इंटेलिजेंस, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की जो बहुत उम्दा सोच शक्ति रखने वाली महिला और 2021 की जो लिस्ट है सबसे पावरफुल वीमेन की, उनमें जो है सौ सशक्त महिलाओं में जो है सूचना_सेठ का नाम था। अब ऐसा क्या हुआ कि एक महिला जो इतनी पावरफुल है, इतनी माइंडफुल है और न सिर्फ माइंडफुल बल्कि इतनी इंटेलिजेंस और होनहार की हार्वर्ड जैसी यूनिवर्सिटियों से उन्होंने फेलोशिप जो है की हुई है और अमेरिका के जो बहु चर्चित सिटी हैं वहाँ तक उन्होंने ट्रेनिंग जो है ली है और बहुत सालों तक जो है ट्रेनिंग करके इंटेलिजेंस के फील्ड में अपना जो है नाम कमाया है। अब घटना शुरू शुरू होती है 2010 में जब सूचना_सेठ और वेंकट रमन की जो है शादी होती है। वेंकट रमन जो है केरला के रहने वाले हैं और सूचना_सेठ वेस्ट बंगाल की रहने वाले, दोनों की शादी जो है 2010 में होती है। नौ साल बाद सूचना_सेठ को एक बेटा जो है होता है, यानी कि एक पुत्र रत्न की जो है प्राप्ति होती है। लेकिन 2020 से ही सूचना_सेठ और वेंकट रमन के बीच में कुछ ठीक नहीं था। सूचना_सेठ के प्रति जो है वेंकट रमन वो भी जो है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से रिलेटेड जो है काम करते हैं, वो भी काफ़ी जो है इंटेलिजेंस व्यक्तित्व के धनी हैं और बहुत बड़ा जो है वेंकट रमन का जो है कारोबार है, विदेशों तक भी उनकी पहुंच है। और हाल फिलहाल भी जो वेंकट रमन है वो विदेश इंडोनेशिया में जो है गए हुए थे। तो 2010 में शादी होती है, 2009 में जो है बेटा होता है और 2020 में दोनों के बीच में जो है तलाक का केस जो है शुरू हो जाता है, यानी कि डाइवोर्स केस जो है सूचना_सेठ जो है फाइल कर देती है। अब suchna_seth और वेंकट रमन दोनों की जो है तारीखें लगती हैं। कोर्ट का जजमेंट आता है कि हर संडे को एक घंटे के लिए सूचना_सेठ वेंकट रमन की बातचीत जो है बेटे से करवाएगी। और चार वर्षीय मासूम बेटा जो है सूचना_सेठ के पास ही था। छः दिसंबर, छः जनवरी को, सॉरी, छः जनवरी को सूचना_सेठ गोवा के एक नामी होटल में जो है आती है और होटल बन्यान ग्रांडे इस तरह का कुछ नाम है जो काफ़ी महँगा होटल है। छः से दस तक जो है शिफ्टिंग के लिए सूचना_सेठ का यहाँ इरादा था और बेंगलुरु से गोवा सूचना_सेठ जो है फ़्लाइट के थ्रू जो है आती हैं। और फिर कुछ ऐसा होता है कि हर किसी के जो है पैरों तले से जो है ज़मीन जो है खिसक जाती है। हुआ यूँ कि छः तारीख को सूचना_सेठ होटल आती है और सात की अर्ली मॉर्निंग में, यानी कि अर्ली मॉर्निंग मतलब बहुत सुबह सुबह रात के लगभग साढ़े बारह के करीब जो है सूचना_सेठ जो है सात तारीख की सुबह सूचना_सेठ जो है चेकआउट कर लेती है और जिसमें वो होटल से एक टैक्सी बुक करवाती है और जिसमें जिद करती है वो कि स्टाफ से कि आप मेरे को एक टैक्सी अरेंज करके दीजिए, मेरे को बेंगलुरु जाना है। लेकिन होटल स्टाफ कहता है कि आप टैक्सी से न जाकर फ़्लाइट से जाइए, टैक्सी आपके लिए काफ़ी जो है महँगी साबित होगी। लेकिन सूचना_सेठ जो है टैक्सी से ही जाने की जो है जिद करती है और वो एक टैक्सी को जो है होटल के थ्रू जो है बुक कर लेती है, जो लगभग तीस हज़ार रुपये में हुई थी। फिर सूचना_सेठ टैक्सी में निकल जाती है और साथ में बहुत भारी भरकम बैग लेके वो चली जाती है। लेकिन जैसे ही जो है स्टाफ क्लीनिंग के लिए रूम में जाता है, कमरा नंबर 404 होटल बन्यान ग्रांडे गोवा का ये नामी होटल, स्टाफ सफाई के लिए जाता है तो वहाँ खून के कुछ धब्बे देखता है और चूँकि कुछ ऐसी सस्पिशियस चीज़ हुई थी, कुछ जो है संदेह जगाने वाली चीज़ हुई थी, जैसे खून के धब्बे मिलना, अर्ली मॉर्निंग यानी कि बहुत सुबह सुबह टैक्सी बुक करवाना, फ़्लाइट से ना जाकर टैक्सी की जिद करना, इन सारी चीज़ों ने कहीं न कहीं होटल के जो स्टाफ को भी शक के दायरे में जो है संदेह के लिए जो है दिमाग में कुछ सवाल पैदा कर दिए थे। तो जैसे ही खून के धब्बे मिलते हैं तो होटल का स्टाफ जो है पुलिस को जो है सूचना देता है और पुलिस जो है सूचना_सेठ से संपर्क करने की कोशिश करती है तो उससे उसका बेटा और खून के बारे में पूछती है। खून के बारे में तो सूचना_सेठ ये बताती है कि ये खून जो है मासिक धर्म की वजह से जो है लगा हुआ है, जबकि बेटे का जब पुलिस पता करती है तो वो बोलती है कि मैंने किसी दोस्त के पास कुछ दिनों के लिए अपने बेटे को जो है छोड़ा हुआ है। पुलिस को वो एक पता भी देती है और पुलिस जो है उस पते पर पहुंचकर जो है उसकी जो वेरिफिकेशन करने की कोशिश करती है, लेकिन वो पता जो है झूठा निकलता है। तब पुलिस का शक जो है और ज़्यादा गहरा हो जाता है। फिर पुलिस टैक्सी ड्राइवर से जो है कोंकणी भाषा में बात करती है और उसको नज़दीकी किसी पुलिस स्टेशन में जो है जाने के लिए बोलती है। तो चित्रदुर्ग एक पुलिस स्टेशन है, गोवा से वो दूसरे राज्य कर्नाटक पहुँच जाती है और वहाँ पर टैक्सी ड्राइवर की सूझबूझ आप देखिए, टैक्सी ड्राइवर ने जो है चित्रदुर्ग जो है पुलिस स्टेशन में जाकर वहाँ पर कर, गोवा के जो है एसपी से जो है बात करवाई और वहाँ तुरंत पुलिस को ये जो निर, नि, दिशा निर्देश दिए गए कि आप सूचना_सेठ के जो है जो लग्जरी बैग हैं इनकी जो है चेकिंग कीजिए। जैसे पुलिस चेकिंग करती है तो उसमें सूचना_सेठ के जो है बेटे की डेड बॉडी मिलती है। पुलिस खुद दंग रह जाती है, एक मासूम बच्चे की डेड बॉडी अपने ही माँ के जो है बैग में पाकर। तो अब सोचने वाली बात यह है कि ऐसी क्या मजबूरी हुई, अच्छा खासा पैसा, अच्छा बिजनेस, फिर भी अपने ही बेटे की हत्या। पड़ोसियों का कहना है कि सूचना_सेठ अपने बेटे को लेकर बहुत सजग थी, बहुत प्यार करती थी, फिर ऐसा क्या हुआ? अब चार दिन लगभग बीत गए हैं, लेकिन पुलिस अब भी जो है इस केस की तह तक नहीं पहुंच पाई है। लेकिन कड़ी दर कड़ी जो है जुड़ती जा रही है। शुक्रवार को भी पुलिस ने जो है सीन जो है रिक्रिएट किया और डेढ़ घंटे तक दोबारा से सूचना_सेठ को उसी होटल में लेके आई। वहाँ से पुलिस को एक बहुत ही अहम सुराग भी मिलता है, जिसमें एक टिश्यू पेपर मिलता है और उस पर कुछ लिखा हुआ है। लिखा हुआ आईलाइनर के साथ है। टिश्यू पेपर लिख, पर लिखा हुआ है कि मैं कोर्ट के जजमेंट को नहीं बदल सकती, मैं मेरे पति और कोर्ट जो है मुझ पर मेरे बेटे को लेने का जो है दबाव बना रहा है, मेरा पति बहुत हिंसक है, मैं एक दिन के लिए भी अपने बेटे को अपने पति को नहीं दे सकती। और इस वजह से वो जो है बेटे की जो है गला दबाकर जो है तकिए से हत्या कर देती है। वहीं जो खून के कुछ धब्बे हैं उनका अंदाज़ा ये लगाया जा रहा है कि सूचना_सेठ ने बेटे की हत्या के बाद जो है सुसाइड करने की कोशिश की है। जैसा कि सूचना_सेठ बता रही हैं कि उन्होंने जो है सुसाइड की भी कोशिश किया, जबकि अभी तक भी इस केस में जो है पूरी पारदर्शिता नहीं आई है। पूरी तह तक जो है पुलिस जाने की कोशिश कर रही है, लेकिन कोई साफ स्पष्ट अभी जो इरादा है हत्या का वो भी सामने नहीं आया है। जबकि सूचना_सेठ का एक दावा ये भी है कि पति नौ लाख रुपए कमाता है, वो ढाई लाख रुपए उससे जो है गुजारा भत्ता चाहती थी। दूसरी ओर सूचना_सेठ ये भी बोलती है कि उसने पति की इसलिए भी हत्या की है क्योंकि बेटे का चेहरा जो है पति से मिलता जुलता था। तो फिलहाल पुलिस जो है इन्वेस्टिगेशन में लगी हुई है। पाँच दिन के रिमांड पर जो है सूचना_सेठ को भेज दिया है, सीन भी रिक्रिएट किया गया है। और फिलहाल जो पति है सूचना_सेठ का वेंकट रमन, वो भी इंडोनेशिया से जो है भारत आ चुका और दस जनवरी को जो है बेटे का जो है अंतिम संस्कार पूरे विधि विधान के साथ हुआ है। आप भी कमेंट बॉक्स में अपनी राय ज़रूर देना कि किस प्रकार की आज समाज में औरतें हो चुकी है, कैसी मानसिकता हो चुकी है। सिर्फ एक औरत की वजह से पूरा समाज कहीं न कहीं शक के जो दायरे में है। कहा तो ये जाता था कि माता कभी भी कुमाता नहीं हो सकती और माँ कभी डायन नहीं हो सकती अपने बेटे की जो है खरोंच तक नहीं आने देती, यहाँ तो माँ हत्या तक कर देती है। तो वजह जो भी है कमेंट बॉक्स में आप अपनी राय ज़रूर देना। फिलहाल जो पूछताछ है पुलिस की वो भी जारी है और सूचना_सेठ के लिए आप अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर देना कि अगर सच में सूचना_सेठ ने ऐसा कुछ किया है तो क्या सज़ा ऐसी औरतों के लिए जो है होनी चाहिए और इस प्रकार की घटनाओं से समाज क्या सबक ले सकता है, वो भी आप अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर देना। मुझे दीजिए इजाज़त। घटना के बारे में क्या करना है वो कमेंट बॉक्स में आप ज़रूर बताना। मेरी ये वीडियो कैसी लगी, अगर अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। जय हिंद, जय हरियाणा।